जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि सभी जो है सुरक्षित ही होंगे। तो आज जो है फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं और आज हम जानेंगे कि जैसे आप डेली जो पूजा पाठ करते हैं, जो हम रोज़ पाठ करते हैं या रोज़ सुंदरकांड कोई भी पाठ करते हैं, तो क्या वो फल जो हमें मिलना होता है पूजा का वो मिल जाता है, या फिर पूर्ण जो पूजा है वो हमारी स्वीकार होती है, या फिर कोई सिद्धि या कोई मंत्र का जाप हम कंटिन्यू करते हैं, क्या उसका क्या फल मिलता है। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में ही पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे, क्योंकि आप ये कृपा बरसने में आपका पूर्ण रूप से अधिकार भी है और जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास रहे। तो जैसा कि आपको पता है कि मेहंदीपुर की जो हमें तारीख रखने जा रहे हैं, मेहंदीपुर तो हमने जाना ही है तो बाबा के दर्शन करने, तो अब बहुत जल्दी कुछ उसी कार्य में भी व्यस्त है, कुछ हनुमान जन्मोत्सव आ रहा है उस कार्य में व्यस्त है। एक भक्त ने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है वो, और सवाल पूछकर मेरे को बहुत अच्छा भी लगा। उन्होंने ये कार्य पूछा कि क्या अगर हम कोई दैनिक जीवन में पूजा अपनाते हैं, अगर हम उस पूजा को करते हैं, क्या वो पूजा भी सिद्ध होती है? तो बहुत अच्छा है, क्योंकि कई बार हमारा ऐसा होता है कि हमें किसी कार्य का पता नहीं होता और हम उस कार्य को कंटिन्यू करते रहते हैं और उस कार्य में कब उसमें पावर आ जाती है हमें इस बात का पता नहीं। देखिए, आप रोजाना 1 घंटे की पूजा से भी सिद्धि को प्राप्त कर सकते हो, कृपा को प्राप्त कर सकते हो। इसमें सच्चाई है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जिस प्रकार से संसार के अंदर हमारे जो किसी भी प्रकार की अभद्र शक्तियां हैं या कोई भी ऐसा कार्य है, पूजा करने से हमारे घर के अंदर जो है, हमारे घर का जो माहौल है, तनावपूर्ण माहौल है, वो सुखमय में बदल जाता है। और दैनिक जीवन के अंदर जो भी हम पूजा करते हैं, मान लीजिए अगर आप कंटिन्यू दैनिक जीवन के अंदर हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे हो, या हनुमान नाष्टक का पाठ कर रहे हो, या बजरंग बाण का पाठ कर रहे हो, या दुर्गा चालीसा का पाठ कर रहे हो, या कोई भी एक मंत्र की माला आप कंटिन्यू करते हो, या ओम सीताराम के मंत्रों की माला करते हो, या शंकर भगवान का पंचाक्षर मंत्र का जाप कर रहे हो, या माँ चामुंडा देवी का आप नवान मंत्र का जाप कर रहे हो, तो ऐसा कोई भी अगर कंटिन्यू कार्य आप करते हो तो मेरा मानना तो ये है कि उसके अंदर कंटिन्यू अगर आप पूजा पाठ कर रहे हो तो उसके अंदर भी शक्तियां विद्यमान हो जाती हैं।
हाँ, या कोई बीच मंत्र है।
लेकिन बात ये होती है कि वो शक्ति हम उसको पहचानते नहीं, क्योंकि हमें तो वो ही दर्शाया गया है ना, वही तो दिखाया गया है कि अगर आप इस समय पर लेकर 41 दिन की पूजा करोगे तब आपके पास शक्ति आएगी, या 21 दिन की साधना करोगे तब शक्ति आएगी, या आप 3 महीने की ये साधना करोगे या 108 दिन की साधना करोगे, तो हम उस चीज़ को तो मान लेते हैं कि वो तो एक शक्ति हमें प्राप्त होनी ही होनी है, वो तो एक कृपा प्राप्त होनी ही होनी है। लेकिन हम उस चीज़ को कमज़ोर समझ लेते हैं जो हम दैनिक जीवन में जो हम रोज करते हैं। जैसा कि अगर मान लीजिए हम अगर जो रोज अन्न का ग्रहण करते हैं तो हमारे शरीर के अंदर बहुत उस अन्न से मल भी बनता है और प्रोटीन भी बनता है, कैल्शियम भी बनता है और हर प्रकार की चीज़ें भी होती है। इसी प्रकार से हमारे दैनिक जीवन में जो भी हम पूजा याचना करते हैं, उस पूजा याचना से हमारे जो शरीर के अंदर जो विकार है उसका त्याग होता है, जो गुण है वो जो उस मंत्र की जो अद्भुत शक्ति है उसका हमारे शरीर के अंदर कैल्शियम और प्रोटीन के रूप में वास होता है। और कहने की बात के खून में दौड़ता है, ब्लड में चलती है, ये सच्चाई है, इसमें ये नहीं है।
खून में दौड़ता है,
वो भी एक किस्म की हमारे जीवन का एक आधार बन जाती है, एक डेली हमारे जीवन की एक जरूरत बन जाती है, एक इच्छा बन जाती है हमारी। मान लो एक व्यक्ति है, वो कंटिन्यू उसको 10 साल हो गए लगातार वो हनुमान चालीसा का पाठ कर रहा है, और किसी कारणवश वो ऐसा होता है कि जिस दिन वो घर नहीं करता उस दिन वो बस में कर लेता है। क्या वो हनुमान चालीसा उसको फलदायक नहीं होएगी? आप संदेह, इसमें संदेह वाली बात तो कोई है ही नहीं। 101% उसको फल देगी, 100 से 100, 1001% उसको फल देगी। क्यों देगी? क्योंकि गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा वो सिद्ध है और वो लिखी गई है, और उसने अपने दैनिक जीवन के अंदर रोजाना की पूजा के अंदर उस पूजा को धारण किया है और उस पूजा की वो जो नियम है कंटिन्यू वो निभा रहा है।
बरकरार रखता है,
मान लो उसका समय है 8:30 बजे पूजा करना, और कंटिन्यू उसको इतना समय हो गया लगातार पूजा करते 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 करते, तो याद रखना कि वो उसकी जो शक्ति है वो उसको उसका फल दे रही है, उसके परिवार के सुख के रूप में, उसके परिवार में सुख शांति के रूप में, उसके गृहस्थ में, उसके शरीर पर किसी भी प्रकार का रोग दोष बीमारी उत्पन्न नहीं हो रही है। तो वो जो रूप है, सिर्फ हम उस रूप को देख नहीं रहे, हमें वो रूप पता नहीं है कि वो पूजा हमें किस रूप में फल दे रही है, लेकिन उसका जो कंटिन्यू जो आधा घंटा या 1 घंटा जो वो अपने दैनिक जीवन के अंदर उस पूजा को दे रहा है, उस पूजा से उसको अद्भुत ऊर्जा जो है उसके घर में वास कर रही है।
लाभ मिल रहा है।
लेकिन इस ऊर्जा का उसे पता नहीं है। जब कोई शक्ति हमारे पास होती है, जैसा कि अभी हमें पता नहीं है कि हमारी जो आत्मा है परमात्मा का स्वरूप है, अगर हमें पता लग जाए, हमें खुद को अपनी ही आत्मा से बात करना आ जाए या किसी और आत्मा से बात, हमारी आत्मा अगर किसी दूसरी आत्मा से बात करना सीख जाए, तो एक ये अद्भुत शक्ति आपके पास प्राप्त हो जाएगी। इसी प्रकार से हमारे पास जो शक्ति है, जो हम कंटिन्यू हमारे शरीर के अंदर छुपी हुई है, हम उस शक्ति से एक अद्भुत शक्ति प्राप्त कर रहे हैं। जैसा कि हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं या कोई मंत्र का जाप कर रहे हैं, अगर आप उसको ये लगा लो 10 साल हो गए आपको उस पाठ को करते हुए, या 5 साल हो गए उस पाठ को करते हुए, या 2 साल हो गए, तो आप उसको अज्ञात भक्ति कहते हैं, जो दिखाई नहीं दे रही, छुपी हुई शक्ति कहते हैं, जो दिखाई नहीं दे रही, लेकिन उसका रिजल्ट जो है आपके परिवार के ऊपर, आपके परिवार की शांति के ऊपर पग पग पे आपको मिलता रहता है।
पग पग में मिल रहा है,
और कई बार आपको पता नहीं लगता, आप मान लो किसी को कोई व्यक्ति बीमार होता है तो आप कहते हो यार एक काम कर, इसके ऊपर इस प्रकार का कार्य कर दे, ये ठीक हो जाएगा, और वो व्यक्ति ठीक हो जाता है। आपके किया हुआ भक्ति का फल उसको प्राप्त होता है। एक बार जो भगवान बुद्ध थे तो उनका एक शिष्य था उंगली मार, तो उंगली मार था, वो उंगलियां काटकर 1008 उंगलियां कर कर और सिद्धि प्राप्त करना चाहता था, सबकी उंगलियां काट देता, डाकू था बहुत ज्यादा। भगवान बुद्ध उनका आमना सामना हुआ और वार्तालाप हुई। वार्तालाप में बुद्ध जो थे उनसे डरे नहीं, डरे नहीं तो क्या कि आप, वो बुद्ध ने कहा कि मैं तुझसे क्यों डरूं, मृत्यु के बाद तो कुछ है ही नहीं, तू मुझे मार देगा तो उससे क्या होगा, उससे कुछ तुझे प्राप्त तो नहीं होगा। और उन्होंने उसे सदमार्ग का रास्ता बताया। जब सदमार्ग का रास्ता उन्होंने उंगली मार डाकू ने अपनाया तो उसे बड़ी कठिनाइयां हुई। लोग बाग जब वो जब गांव में भिक्षा मांगने जाता तो बार बार उसको तिरस्कारा जाता, लोग डरते उससे।
डर जाते
लेकिन जब वो कंटिन्यू बुद्ध के कहने से वो अपने अंदर की जो शक्ति थी उसको जगाता रहा, जगाता रहा, तो एक दिन एक गर्भवती औरत जो थी उस बड़ी मान लो पेट से उसको डिलीवरी का समय था उसका, तो बड़ी तड़प रही थी, उसका जो बच्चा था वो नहीं हो पा रहा था। तो उस समय तो उंगली मार जो डाकू थे वो साधु रूप में हो गए थे, तो वह वहां से टप रहे थे। अब किसी की तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती थी क्योंकि अपने आप को परिवर्तन कर लिया था। तो लगातार मान लो इतने समय से पूजा याचना कर रहे थे, तब उन्होंने पूछा कि क्या ये ठीक नहीं हो रही, लेकिन कहते उन्होंने कहा कि ये ठीक हो जाएंगी, मेरे गुरुजी ने जरूर ठीक कर देंगे और मेरा अंतर का विश्वास है वो जरूर ठीक कर देंगे। अपने गुरुजी के पास गए। अब बुद्ध जी ने कहा कि आपके पास भी तो शक्ति है, आप भी उन्हें ठीक कर सकते हो। कहते मैंने तो अभी 2 साल ही हुए हैं, 3 साल ही हुए हैं आपकी दीक्षा लिए हुए, मैं इतनी जल्दी से सिद्ध कहाँ से हो सकता हूँ। तब भगवान बुद्ध ने कहा कि आप जाइए और ये कहिए कि जो आपने 2-2.5 साल तक पूजा की कृपा प्राप्त करी है, उस पूजा की कृपा इस लेडीज को मैं देता हूं। उसी समय वो जो दर्द से है मुक्त हो जाएगी। यही बात जाकर उसने उसके कानों में बोली तो तुरंत वो दर्द से मुक्त होगी और उसको संतान की प्राप्ति होगी। अब उंगली मार को इस बात का नहीं पता था, तो वो बुद्ध भगवान के पास गए, कहा कि प्रभु क्या मेरी 2 साल की पूजा भगवान प्रसन्न हो गए?
तो इसी प्रकार से कई बार जब जिस कार्य को हम कंटिन्यू करते रहते हैं उस कार्य के अंदर भी ऊर्जा प्रभावित हो जाती है, शक्ति प्रभावित हो जाती है, उस मंत्रों के अंदर भी शक्ति आ जाती है। सिर्फ बात ये होती है कि हमें उस कार्य को पता नहीं होता कि किस तरीके से चलाना है, किस तरीके से समझना है, क्योंकि बगैर गुरु के ज्ञान नहीं मिलता। किसी ने गलत नहीं कहा कि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरु हमारे जीवन के आधार प्रमुख होते हैं। गुरु का मतलब होता है दो अक्षरों का जो नाम है, हमारी रूह को अंधकार से लेकर प्रकाश में ज्योति तक लेकर जाना ही गुरु का कार्य है। तो उसी प्रकार से हमारे जीवन के अंदर हम जो दैनिक जीवन के अंदर जो पूजा याचना अपनाते हैं, जो कंटिन्यू हम पूजा याचना करते हैं, उस पूजा से भी आपके जीवन का उद्धार होता है। कंटिन्यू पूजा याचना करने से आपके घर के अंदर भी परिवर्तन आता है, आपके विचारों में शुद्धता आती है। जिस प्रकार से हम मल का त्याग करते हैं, अन्न का ग्रहण करते हैं, उसी प्रकार से पूजा के माध्यम से हम पूजा की सकारात्मक ऊर्जा का ग्रहण करते हैं और जो नकारात्मक ऊर्जा का त्याग करते हैं, अवगुणों का त्याग होता है, अवगुण हमारे अंदर प्रवेश नहीं करते। क्योंकि अगर मान लीजिए आपने अपनी पूजा में एक दैनिक नियम ये अपना लिया कि आपने सुबह उठने से पहले सबसे पहले आपने कोई भी अन्न को ग्रहण नहीं करना, ओनली पानी को ग्रहण करते हो, आपने अपनी दैनिक जीवन में ये चीज को अपना रखा है, तो जिस दिन अगर आप अन्न खा लोगे उस दिन आपका शरीर अपने आप बोल देगा कि आज मेरे को अच्छा नहीं महसूस हो रहा। क्योंकि जिस प्रकार से हम कंटिन्यू कोई पूजा याचना कर रहे हैं और अगर आप 5 दिन पूजा याचना छोड़ दोगे तो आप उस भूख के बगैर रह नहीं पाओगे। जो दैनिक जीवन की जो पूजा होती है बहुत ही शक्तिशाली होती है, बहुत ही प्रभावशाली होती है, बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है। आपको उसकी पूजा का महत्व के बारे में मैंने आपको ये हल्का सा ज्ञान बताया है और ये जो ज्ञान है बहुत ही गहराई से है, आप इसको आजमा के देखिए। आप कंटिन्यू कोई भी पूजा याचना मात्र 1 घंटा या आधा घंटा श्री हनुमान जी महाराज के श्री चरणों में दीजिए। कोई एक मंत्र का सहारा पकड़िए, हनुमान चालीसा पढ़िए, बजरंग बाण पढ़िए, हनुमान नाष्टक पढ़िए, रामायण का पाठ कीजिए, सुंदरकांड का पाठ कीजिए, या कोई भी एक कार्य को आप कंटिन्यू पकड़ लीजिए और उसको यकीन मानना आप तुरंत 6 महीने के अंदर अंदर भी आप सिद्धि हो सकते हो, आपके ऊपर कृपा हो सकती है। भगवान की पूजा याचना करने से कभी भी हमारे जो पूजा याचना कभी व्यर्थ नहीं जा सकती, क्योंकि भगवान की पूजा याचना जब हम सच्चे मन से करते हैं, आत्मा की श्रेष्ठ ऊर्जा से करते हैं, क्योंकि अगर उस पूजा में दिखावा कुछ नहीं होता। अब मान लीजिए अगर हम 41 दिन की कोई पूजा कर रहे हैं तो उसमें हमारे को टारगेट दिखता है कि हमें ये कार्य करना है, जिसमें हमें कुछ लालसा ही नहीं है।
इस पूजा के अंदर हमें कुछ लालसा नहीं होता, इसमें भगवान का सिर्फ हम मंत्र, हम हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें क्योंकि इसके प्रॉफिट के बारे में हमें पता ही नहीं।
बस सिमरन करना भगवान ध्यान।
जिस प्रकार से कई एक प्लानिंग आती है आजकल, इन्वेस्टमेंट प्लानिंग बहुत होती है कि शिप रिटर्न आपको 10 साल बाद इतना मिलेगा, और ये बात सच्चाई है कि इस पूजा का जो रिटर्न है आपको अनगिनत मिलने वाला है, बेशुमार मिलने वाला है, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता। वो पूजा जो होता है सबसे ज्यादा शक्तिशाली होती है। तो मैंने ये कुछ बताया है, ये आपको अच्छा बहुत लगा होगा, क्योंकि <laughs> हमें पता नहीं, हम पूजा दैनिक जीवन में यूज करते हैं, पूजा को करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस पूजा के अंदर कितनी शक्ति छुपी हुई होती है ये हमें उस बात का नहीं पता। तो आज आपको पता लग गया। आज से ही जो आप पूजा कर रहे हो उसको कंटिन्यू बरकरार रखना है, चाहे आंधी आए तूफान आए, उस पूजा को नहीं छोड़ना। अब कहीं लेडीजों के मन में ये होगा कि मान लीजिए हम मेंस्ट्रुअल पीरियड में आ जाती हैं, क्या हम हनुमान जी की पूजा को, आप पुस्तक को हाथ नहीं लगा सकते, लेकिन मंत्र का गुणगान कर सकते हो, हनुमान चालीसा का गुणगान कर सकते हो, हनुमान नाष्टक का भी गुणगान कर सकते हो,
हाँ, जैसे नहीं नहीं, जैसे कि मतलब सूतक पातक में तो उसमें भी कर सकते हैं।
तब भी आप कर सकते हो।
हाँ,
आप अपने अंतर मन से भगवान की पूजा कर सकते हो। भगवान के मंत्र जाप करने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि आपने जो अंदर से जगाया है उसको जगाने में आपकी खुद वो अपने आप ही मांगेगी पूजा कि हाँ भाई, अब मान लो कहीं सूतक पातक आप चले गए तो राम नाम की अगर आप माला जप रहे हो, राम सीताराम सीताराम, तो अपने मन में जप सकते हो आप, क्योंकि उसमें सूतक पातक तो इंसान से ही है, तो आपके शरीर में आप धूप दीप नहीं जला सकते हो। इस प्रकार की पूजा याचना आप कभी भी करते रहो, कोई दिक्कत नहीं रहेगी, कोई परेशानी नहीं रहेगी। और कब आप सिद्ध प्राप्त होकर जाओगे आपको स्वयं नहीं पता होगा। सिद्धि का मतलब ये नहीं होता कि दिखावे कि आप कोई बहुत बड़े करोड़पति बन जाओ, ये बन जाओ, वो बन जाओ, आप हवा में फूंक मारो तो कोई चीज उड़ के हवा में, ये इस प्रकार की दिखावे की सिद्धि नहीं होती। सिद्धि ये होती है कि जो आप चाहते हो वो परमात्मा आपकी इच्छाओं को पूर्ण कर देता है।
अपने आप
आपके घर में सुख समृद्धि का वास होने लग जाता है, आपके परिवार के अंदर कभी भी दरिद्रता का वास नहीं आता, आपके बच्चे, आपकी संतान आज्ञाकारी होने लग जाती है, आपके परिवार के ऊपर किसी प्रकार का कष्ट नहीं रहता।
धन धान्य।
इस प्रकार की कृपा की सिद्धि को प्राप्त कीजिए। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज।
बालाजी महाराज, जय माता दी।
मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और जगत जननी मां भवानी अंबिके की कृपा आपके घर में हमेशा वास करे।
वास कर, जय माता।
जय माता।